हेलो रिवेन आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शाय मिस्रा में आज हम बनने जा रहे हैं सैंविच और यह बहुत हल्दी बहुत टेस्टी होगा जो कि बच्चे सब्जिया नहीं खाते हैं तो वह भी इसमें खाएंगे तो यह देखें एक दो से तीन चमबच ह का मिस्रा बनाया था तो वही बॉल्स बच गई थी वह भी उहने यूज कर लेंगे अगर आपके पास बॉल्स नहीं बची है तो आप इसकी जगह पर बॉल आलू भी ले सकते हैं क्यूंकि बच्चों को जो होता है ना तो बॉल आलू पसंद होता है और चलिए बनाते यह देखिए हमने अपनी गैस पर फ्लेम पर चड़ा दिया है पैन अब इसमें हम डाल रहे हैं ऑयल जो की तीन से चार स्पून ऑयल है और आप इसमें हम डालेंगे एक हाफ टेबल स्पून जीरा इसको बड़िया सा पकने देंगे हम डालें और आप डालेंगे तंब आप टेबल स्पून दाला है अलदी पाउडर कलर के लिए और यह हाप टे वल स्पून मिर्च मिर्ज गाईज आप स्वाद के अनुसार ले सकते हैं कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं यह हमने दो पिंच हिंग डाली हुई है और इसको आपस में चलाते हुए मून लेंगे अब इसमें हरी मटर डाल रहा है हम इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यह हमने थोड़ा साफ्ट करना है तो इसको साफ्ट करेंगे क्योंकि और सबजिया है उनका क्रंच अच्छा लगेगा और इसमें थोड़ा सा देखिए पानी हम एट करना है जिससे की मटर जो हमारी है वो अच्छे से पक जाए हैं है तो इसको चलाते हुए हम पखाएंगे और इसको थोड़के लिए हम कि अब इसमें हम प्याज डाल रहे हैं कि देखे गाइस में प्याज बच्छी में चाहिए तो यह अच्छ से खाएगे और यह वैद स्वाद के ऊध्लम में हमने हैं कि forth धिए यह हैं बहुत टेस्टी बहुत यम्मी इसे आप ढ़क कर पका लें थोड़ी देर के लिए एक बात और इसमें आप जो बच्छे सब्जी नहीं खाते हैं यह देखे हैं हमने इसको फोल कर देख लिया है तो यह हमारी सॉफ्ट हो चुकी है तो इसमें और हम मिलाएंगे जैसे स्बाइब हैं इसको चलाते वे हम भूलेंगे थोड़ी देर के लिए और गाईस यह बहुत हिल्दी होती है इसमें सबजी आप अपने हिसाब से कोई भी ऐड़ कर सकते हैं जो बच्चे खाते हों वह भी आड़ कर सकते हैं इससे बच्चे सारा कुछ खा लेते हैं यह देख बालो भी आड़ कर सकते हैं आलो बच्चों का प्रियेक खाना है इस वजह से यह जरूरी है यह देखिये हमने 1-2 टेबल स्पून डाला हुआ है गरम मसाला यह ₹ टेबल स्पून चाट मसाला एड़ किया हुआ है इससे गाई सवात बहुत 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 अच्छा गाइज चाट मसाला वगयरा डालना है इस वजह से नमक की कौंटिटी थोड़ी सी कम रखें यह देखें गाइज हो मीट म्यूनिस जिसको हम इसमें आट करेंगे और आट करने के बाद इसको मिक्स कर देंगे यही हमारे एक अच्छी सी ट्रेक है आप देख सकते हैं इसे साथारण होंग बेद्ड आए हैं ठीक है आप सेंडविच भड्ड भी ले सकते हैं और अप साधारण बैड भड़ ¿ाहिए लेसकों नॉर्मल जी सभी स्टोर पर लिए हो यह बड़े हुई है देखें इस प्रोशनार्ण केजिए होग सबना रहे हैं इनको हम टिफिन वगयर अक्सर करके आप अगर बड़ों के हिसाब से बनाए तो आप इसमें चिली सॉस लगा सकते हैं यानि तीखा अपने हिसाब से कर सकते हैं तो यह देखिए अब हमने वही जो अपना इस प्रट करें मसाला रखा है इसको हम अपनी सैन्विचे पर अच्छे से स्प्रट करेंगे यह हमारी सेंविच जो होती है ना बहुत ही ज्यादा हेल्दी होती है और इसे आप और भी हेल्दी बना सकते हैं इसमें धेर सारी सबजी यह डाल कर यह देखें गाइस दूसरी ब्रट पर भी हमने अच्छे सेंविच लगा लिया है दूसरी ब्रट पर हमने अच्छे से लगा एसी ही तरह से हम सारी कि THERE हैं, सारे सारे सेड़ीचें है के समयखरें लगा घ्रण आप इस पर हम अपनी सैंविचों को फ्राइ करेंगे तो यह देखे गाइस इन सैंविचों को हमने ऐसे रख दिया है और इसको हम अच्छे से दोनों तरब उलटते प्लटते या जिस जितनी भी क्रस्पी बच्चे खाएं उस इसाब से आप क्रस्पी कर सकते हैं हमारे कितना अच्छे से क्रस्पी सेख लिया है इसकी फ्लेम धीमी ही रखें तो इसी तरह से सारे सैंविचे बना लेंगे यह देखे आपको सेकेंड भी दिखाया दे रहे हैं कि सेंविच कैसे पकाते हैं इसको भी हमें उसी तरह से बटर लगा करके पकाना है कि बच्चों के लि सारी वीडियो पूरी देखें अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और कमेंट भी करें तो इसी तरह से सारी की सारी हम सेंविचे बना लेंगे अपनी और यह गाइस स्वाद में तो इनका पूछो मत क्योंकि हमारा घर का घर की बनी हुई म्यूनीज है तो बहुत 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 टेस्टी बनती है तो इसी तरह से हम सारी की सारी सेंविच सीख चुकी है और उनको हम थोड़ा सा इनका त्रगोंड टाइप का काटेंगे सैंविच जैसे सैंविच हमारी काटी जाती उसी तरह से काटेंगे आप सीधा भी काट सकते हैं कोई प तो इसी तरह से हम काट लेंगे क्योंकि बच्छों को यही से जाधा पसंद आता है तो यह देखिए हमारी सेंविचे बन कर तयार है इनको हम सर्फ कर रहा है हम इसको होमेट म्यूनिस के साथ सर्फ करेंगे आप इसके साथ कोई और अगर चाहते हैं जैसे चिली सॉस टोमाइटो सॉस यह सॉसेज हैं या और कोई तो वह भी एड़ कर सकते तो प्लीज हमारी रेस्पी कैसी लगी कमेंट करेंगे